नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की डैपाईज टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, डैपाईज टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और डैपाईज टैबलेट की वज़से क्या साइड रखते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे की डैपाईज टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, डैपाईज एक ब्रैंड नेम है, डैपाईज टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन डैपागलिफलोजिन 10 mg होता है, डैपाईज टैबलेट का उ नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वज़ह से किड्नी डैमेज हो सकती है, आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है, और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है, इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, खाना खाने के दो घंटे बाद एक नोर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेवल 140 से कम होता है, खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेवल 140 से लेकर 200 के बीच में है, तो वह व्यक्ती पर परी डाइबिटिक स्टेस पर है, परी डाइबिटिक स्टेस पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंतरण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का blood sugar level 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को diabetes की समस्या है इसके अलावा kidney की बीमारी से पीडित व्यक्तियों को भी Dr. Depice Tablet को लेने की सला दे सकता है Depice Tablet kidney की बीमारी को ज्यादा गंभीर होने से रोकती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Depice Tablet की वजह से कोई Side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Depice Tablet की वजह से कुछ Side effects हो सकते हैं जैसे जुकाम होना, कमर में दर्ध होना, पेशाब अधिक आना, उल्टी आने का मन होना, पेशाब में infection होना, पेशाब करते समय दर्ध होना, गले या फेफरों में infection होना, कब्स होना और शरीर के जोरों वं मासपेशियों में दर्ध होना आदी Side Effects Depice Tablet की वजह से हो सकते हैं इसके अलावा Depice Tablet की वजह से महिलाओं वो पुरुशों के private parts में infection होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है Depice Tablet को शुगर कम करने की अन्य दवाओं के साथ लेने से शरीर का blood sugar level बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है अब हम discuss करेंगे की Depice Tablet को कैसे लेना recommended होता है Depice Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है Depice Tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. Blood Sugar को नियंतरन में करने के लिए शुरुआत में Depice 5 MG Tablet को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह देते हैं और बाद में जरुरत पढ़ने पर Dr. Doge को बढ़ा कर Depice 10 MG Tablet को भी दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह दे सकते हैं Heart Failure और Kidney की बीमारी के इलाज में Dr. Depice 10 MG Tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं Depice Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं इसलिए आपको Depice Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की Depice Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए जिन व्यक्तियों का Dialysis का इलाज चल रहा है ऐसे व्यक्तियों के लिए Depice Tablet का सेवन करना recommended नहीं होता है शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रन में करने के लिए आपको Depice Tablet के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए चिन्ता वतनाव से बचना चाहिए परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए टाइप वान डाइबिटीज होने पर, कोई सरजरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीतोसिस होने पर Depice Tablet को लेना recommended नहीं होता है ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको Depice Tablet को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको Depice Tablet को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए प्रेगनेंट महिलाओं में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Depice Tablet का सेवन करना सुरक्षित वर recommended नहीं है विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सबस्क्राइब कर लेना और अगर आपका Depice Tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है